नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Apttrix E क्लासेस पर। 21 और 22 सितंबर के current affairs लेकर आपके सामने हाजिर हूं। और जो लोग ये पूछ रहे हैं कि सर कल current affairs क्यों नहीं आया था, तो भाई जो आपका current affairs है वो मंगलवार से लेकर रविवार तक आता है, सोमवार को आपका current affairs नहीं आता है। एक दिन की छुट्टी तो यार मुझे भी मिलनी चाहिए, नहीं मिलनी चाहिए? आपको लगता है कि नहीं मिलनी चाहिए तो कमेंट सेक्शन पर लिखकर बताओ, because मैं आपका जो current affairs है जो आपको छूट जाता है लग रहा है वो मैं आपको कवर करा देता हूँ। पिछले दिनों भी जो मैंने लंबी छुट्टियां ली थी और उसका भी मैंने आपको current affairs पूरा कवर करा दिया है। ये आपको किसी का भी, आप किसी का भी मॉक टेस्ट दो, आपको ये current affairs जरूर मिलेंगे। एग्जाम में आपको यहां से क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, because मैं डेली बेसिस पर सिर्फ उन्हीं current affairs को इंपॉर्टेंट यहां पर मानता हूं जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी पढ़ने के लिए न्यूज़पेपर है ना, वो पढ़ लो। तो हमें न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना है, हमें सिर्फ और सिर्फ वो current affairs पढ़ने हैं जो हमारे एग्जाम में आते हैं। आपको एकदम रिलेवेंट current affairs मिलेंगे 20 से 25 मिनट के वीडियो में, कभी कभी थोड़ा सा लंबा हो जाता है। फिलहाल एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि बहत्तरवें एमी अवार्ड की घोषणा हो गई है, ये टेलीविजन सीरीज को दिए जाने वाले अवार्ड है। जी हाँ, मैंने एमी अवार्ड कहा है, मैंने ग्रैमी अवार्ड नहीं कहा, कंफ्यूज मत होइएगा। तो चलिए इसके बारे में बात करेंगे, बट एक इंपॉर्टेंट चीज अनाउंसमेंट है आपके लिए कि 23 सितंबर को 2 बजे Apttrix ई क्लासेस पर आना मत भूलिएगा, धमाका होने वाला है। फिलहाल पहला ही न्यूज जो है वो एमी अवार्ड से जुड़ा हुआ है। पहली बात जो आपको समझना है वो ये कि इस न्यूज में क्या-क्या पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहली बात तो एमी अवार्ड्स में बहुत सारे अवार्ड दिए जाते हैं, मतलब leading role, leading actress, leading actor, leading director, so in category comedy category, so in serious category. तो इतने सारे अवार्ड में आपको पढ़ना क्या होता है? इतने सारे अवार्ड में आपको सब कुछ नहीं पढ़ना होता, आपको सिर्फ ये चीजें पढ़नी होती हैं कि ये कौन सा संस्करण है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, इसका जो संस्करण इस बार एमी अवार्ड का किया गया है ये 72 नंबर है, यानी कि ये 72वां संस्करण है। कहीं और ही लिखना चाहिए मुझे इसे, हाँ यहां लिखता हूं 72 नंबर, ये एडिशन था इसका। दूसरा ये है कि इस बार एक सीरीज, कॉमेडी सीरीज ने इसका सुपड़ा साफ कर दिया। सुपड़ा साफ करने का मतलब यह है कि कुल 7 प्राइम टाइम अवार्ड जीते और 9 एमी अवार्ड झटक लिए। ऐसा तो फिल्म फेयर अवार्ड में देखने को मिला था ना, गली बॉय ने सारे के सारे अवार्ड झटक लिए थे। वैसे ही कुछ यहां पर सिट्स क्रीक नाम की एक कॉमेडी सीरीज है जिसने इस बार रिकॉर्ड तोड़ 9 एमी अवार्ड जीते हैं। इसके बाद जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं, इनका नाम है कैथरीन ओहारा। इनको सिट्स क्रीक में मोइरा रोज की इन्होंने भूमिका निभाई थी और उसके लिए इन्हें बेस्ट लीडिंग एक्ट्रेस का अवार्ड भी दिया गया है। इसके बारे में और ज्यादा जानकारी पे चले तो आउटस्टैंडिंग कॉमेडी सीरीज का जो अवार्ड जीता है वो सिट्स क्रीक ने जीता है, ये कैटेगरी एक हो गई। एक ड्रामा कैटेगरी का जो अवार्ड है वो सक्सेशन ने जीता है, ये एक सीरीज का नाम है सक्सेशन।
और आउटस्टैंडिंग लिमिटेड सीरीज का जो अवार्ड जीता है द वॉचमैन ने जीता। अब हम लोग यार हिंदुस्तानी ठहरे, हम ये सब सीरीज वीरीज तो देखते नहीं, फिलहाल मैं तो नहीं देखता हूं इसमें से। तो लीड इन कॉमेडी सीरीज की बात की जाए तो एगेन लेवी सिट्स क्रीक ये लीड एक्टर का अवार्ड जीता था। और lead actress in comedy series winner रही है कैथरीन ओहारा, इन्होंने सिट्स क्रीक में ही काम करते हुए इसको जीता। तो सिट्स क्रीक क्या है, जिसने बहुत सारे एमी अवार्ड जीते हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी का और कुछ भी पढ़ोगे तो वो ज्यादा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। कैथरीन ओहारा का नाम भी याद रख सकते हो। एमी पुरस्कार की बात की जाए तो एमी पुरस्कार जिसे अक्सर एमी भी कहा जाता है, सिंपल एमी कहा जाता है, ई एम एम वाई। इसकी स्थापना जो हुई थी वो 25 जनवरी उन्नीस सौ उनचास से शुरू हुई थी, इकहत्तर साल पहले दिया गया था, शुरू किया गया था, और अब बहत्तरवां इसको यहां पर इसका घोषित किया गया है। और इसका जो टेलीविजन सीरीज की मामलों की बात की जाए तो इसका जो वेटेज है वो ग्रैमी अवार्ड के बराबर ही माना जाता है। अगली जानकारी भी एक अवार्ड से है, मुझे लगता है कि आप इन्हें पहचानते होंगे। तस्वीर देखिए, जी हाँ, इनका नाम है मार्गरेट एटवुड। बिल्कुल आपने सही पहचाना है, ये बुकर प्राइज 2019 की विजेता रही थी, बर्नार्डिन एवरिस्टो के साथ इनको यह पुरस्कार दिया गया था। हाल फिलहाल इन्हें एक और पुरस्कार दिया गया है 2020 का Dayton literary peace prize life time achievement award. Because अगर देखा जाए तो बुकर प्राइज के लिए सबसे ज्यादा नॉमिनेटेड होने वाली ये लेखिका है, मतलब बहुत बार ये नॉमिनेटेड हुई है। इनको दो बार बुकर प्राइज मिला है, एक बार 2000 में मिला था और एक बार 2019 में अभी मिला। ये अब जो पुरस्कार है डेटन लिटरेरी पीस प्राइज, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि ये एक शांति पुरस्कार है, तो यह पुरस्कार शांति, सामाजिक न्याय और वैश्विक समझ को बढ़ावा देने के लिए साहित्य का जो एक बढ़िया पर्सनालिटी होता है, लिटरेचर का जो एक बढ़िया पर्सनालिटी होता है, उसको दिया जाता है। तो इस बार ये दिया गया है मार्गरेट एटवुड को। मार्गरेट एटवुड ये किस देश की रहने वाली है? कनाडा। याद रखिएगा ये कनाडा की रहने वाली है और इनको बुकर पुरस्कार दिया गया था 2019 का द टेस्टामेंट्स के लिए। बुकर पुरस्कार इनको 2000 में भी दिया गया था ब्लाइंड एसेसिन के लिए। और अगर आप देखें तो तस्वीर में आपको नजर आ रही है, यह है बर्नार्डिन एवरिस्टो और यह है मार्गरेट एटवुड। तो द टेस्टामेंट के लिए मार्गरेट एटवुड को यह बुकर पुरस्कार मिला था, जबकि गर्ल वुमेन एंड अदर के लिए बर्नार्डिन एवरिस्टो को मिला था। ये अगर देखा जाए तो बुकर पुरस्कार पाने वाली सबसे उम्रदराज महिला थी और बर्नार्डिन एवरिस्टो पहली अश्वेत महिला थी जिनको यह पुरस्कार मिला। अब यहां पर अक्सर कंफ्यूजन हो जाता है, सर मैन बुकर पुरस्कार और बुकर प्राइज में क्या अंतर है? देखिए बुकर प्राइज जो है ये अंग्रेजी भाषा के लेखक को दिया जाता है और एक्चुअल में यही बुकर प्राइज है, मतलब कि बुकर प्राइज जो से शुरू हुआ वो बुकर प्राइज यही है, मेन यही है। लेकिन फिर बाद में और भाषाओं को सम्मान देने के लिए कोई भी ऐसा नॉवेल या कोई भी ऐसी उपन्यास जिसका कन्वर्जन कर कर दिया जाता है अंग्रेजी में, यानी जिसका अनुवाद अंग्रेजी में कर दिया जाता है, तो उसको भी ये पुरस्कार दिया जाने लगा। उसका नाम रखा गया the Man Booker International Prize. तो अगर कभी सुनने को मिले बुकर इंटरनेशनल प्राइज तो समझ लीजिएगा ये मान बुकर है, लेकिन अगर द बुकर मिले तो समझ लीजिएगा वो सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजी भाषा के लेखकों को ही मिलेगा। तो जब मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज है 2019, ये जोखा अलर्ती को दिया गया था, ओमान की लेखिका थी।
और उनको सेलेस्टियल बॉडीज के लिए ये दिया गया था। और अभी इंटरनेशनल बुकर प्राइज की घोषणा कुछ दिन पहले ही की गई है। एक 29 वर्षीय लेखिका है, यानी सबसे कम उम्र की अभी तक का बुकर इंटरनेशनल प्राइज जीतने वाली ये है। इनका नाम रहा है मैरिके लुकस रेजनेवेल। इन्होंने पुस्तक लिखी थी the discomfort of evening. The discomfort of evening में इन्होंने अपने एक पात्र को बुना है जिसमें एक लड़की होती है और उसका एक भाई होता है जिसकी डेथ हो जाती है। फिर वो लड़की ये सोचने लगती है कि यार उसकी जगह मेरी डेथ हो गई होती, तो उसी तरह से कल्पना पे ये कहानी आगे बढ़ती है। फिलहाल ये डच में, यानी कि डच लेखिका थी, जिसका अंग्रेजी में अनुवाद जो है वो मिसेल हचिसन द्वारा किया गया, इसलिए इस पुरस्कार की राशि जो है वो दोनों लोगों में बार बार बराबर बांट दी गई। ये जो लंबे वाले बाल देख रहे हो इनका नाम है मैरी के लुकस रेजनेवेल्ड और ये मिसेल हचिसन है जो सर्किल के अंदर है, ठीक है, I think. तो ध्यान रखिएगा इंटरनेशनल बुकर प्राइज की घोषणा हो गई है, बुकर की घोषणा अभी नहीं हुई है, वो होगी अभी, ठीक है। चलो, तो बहुत सारी चीजें हमने यहाँ पर कवर की इस अवार्ड से। अगली जानकारी पे चलते हैं, आप थोड़ा इंटरनेशनल न्यूज से बाहर आते हैं, आपको ले चलते हैं गुजरात। गुजरात में एक मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना का शुभारंभ किया गया। सेल्फ हेल्प ग्रुप आपने सुने होंगे, स्वयं सहायता समूह। इसमें क्या होता है, इसमें 10 या 15 महिलाएं मिलकर एक ग्रुप बनाती हैं और कोई ना कोई वो प्रोडक्ट डेवलपमेंट शुरू कर देती हैं, जैसे लाल मिर्च बनाना, औषधि बनाना, गिलोय का काढ़ा बनाना, मोमबत्ती बनाना, चटाई बनाना, छोटे छोटे उद्योग शुरू कर देती हैं। तो इनको आगे ले जाने के लिए, महिलाओं को उत्थान में आगे लाने के लिए महिला उत्कर्ष योजना नाम से एक मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना नाम से एक योजना शुरू की गई है। इसमें क्या होगा, इसमें ब्याज मुक्त ऋण प्रदान किया जाएगा, जो भी ब्याज होगा वो सरकार वहन करेगी और पचास हजार लोगों को ये योजना दी जाएगी। तो इस तरीके से ग्रामीण क्षेत्रों में भी पचास हजार ग्रुप बनाए जाएंगे और ऐसा कोशिश की जाएगी कि हर ग्रुप में दस दस महिलाएं रहें और समूहों को सरकार द्वारा ब्याज मुक्त ऋण दिया जाएगा। ऋण दिया जाएगा मतलब ये पैसा उन्हें वापस करना होगा, बट ये ब्याज मुक्त होगा, इसमें उन्हें कोई ब्याज देने की जरूरत नहीं है। ब्याज राशि सरकार द्वारा वहन की जाएगी और इसके लिए सरकार किस बैंक को यहां पे सेलेक्ट करती है ये अभी हाल ही में पता चल जाएगा। क्योंकि गुजरात से जुड़ी हुई न्यूज है तो गुजरात अभी हाल ही में चर्चा में क्यों रहा है इसके बारे में बात कर लेते हैं। आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना, ये एक बहुत बढ़िया योजना है गुजरात की, विजय रूपानी जी ने इस योजना को शुरू किया था। इसमें एक लाख रुपए तक का जो लोन है वो दो परसेंट इंटरेस्ट रेट पर दिया जाता है, ताकि जो सूक्ष्म और लघु उद्योग हैं वो थोड़ा सा आगे आ सके। माधवपुर का मेला, ये क्वेश्चन अभी SSC सीजीएल ने पूछा था, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड कर रखा है। माधवपुर का जो मेला है आपका गुजरात में आयोजित होता है, बट इसका संबंध अरुणाचल प्रदेश से है। माना जाता है ये मेला श्री कृष्ण और रुक्मणी, जो कि मिसमी जाति वाले लोगों के लिए पूजनीय मानी जाती है, तो रुक्मणी देवी के विवाह के अवसर पर यह मेला मनाया जाता है। हर साल ये 2 अप्रैल को मनाया जाता है, इस साल भी ये 2 अप्रैल 2020 को मनाया गया था। तो ध्यान रखिएगा, माधवपुर का जो मेला है वो किस देवता पर आधारित है, ये प्रश्न SSC सीजीएल ने इस बार पूछ लिया था। तो ये जिन्होंने पेपर दिया उनको याद होगा कि श्री कृष्ण और रुक्मणी देवी जी पर आधारित है।
पीएम मोदी जी ने अभी हाल ही में तीसरा ग्लोबल पोटैटो कॉन्क्लेव यानी कि वैश्विक आलू सम्मेलन गांधीनगर में आयोजित करवाया। पहला किसान मंथन यानी कि ये अपने टाइप का सबसे पहला वैश्विक कृषि शिखर सम्मेलन था जो अहमदाबाद गुजरात में आयोजित किया गया। गुजरात वाटर एफिशिएंसी सर्वे के मामले में, नेशनल हाइड्रोलॉजी प्रोजेक्ट के मामले में यानी कि वाटर को अच्छे तरीके से यूज करने के मामले में गुजरात पहले नंबर पे आया, जबकि दिल्ली जो है वो सबसे खराब था। इसके अलावा तेरहवां कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की अगर हम बात करें तो तेरहवां कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कि convention on conservation of migratory species यानी प्रजा, प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण को लेकर एक सभा का आयोजन किया गया, एक सम्मेलन का आयोजन किया। तेरहवां ये था, ये आपके गुजरात में आयोजित किया गया था। और इस बार इसकी जो थीम रही थी वो थी migratory species connect the planet and we welcome them home, यानी कि जो प्रवासी जाति हैं वो विश्व को जोड़ते हैं और हमें उनका स्वागत करना है उनके घर पर। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड यानी कि गोदावन पक्षी जो कि राजस्थान का राजकीय पक्षी है वो यहाँ का शुभंकर था। गोवा जो है, गुजरात जो है वो पहला पुलिस, पहला राज्य बना जिसने अपनी पुलिस को यानी कि अपने जो पुलिस बल है उसको टेसर गन सौंपी है। इससे इलेक्ट्रिक शॉक दिया जा सकता है और आदमी को चित किया जा सकता है। गुजरात सरकार ने अभी हाल ही में Dutch flying car maker Paul V के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसके जरिए दुनिया की पहली उड़ने वाली कार जो है वो गुजरात में आपको नजर आएगी। पांचवां एडिशन था इंडिया फार्मर और इंडिया मेडिकल डिवाइसेस को लेकर कॉन्फ्रेंस, ये आपके गांधीनगर में आयोजित किया गया। और अभी हाल ही में गुजरात सरकार ने, क्योंकि आप सभी को पता है मिड डे मील जो है वो बच्चों को स्कूलों से मिलता था, स्कूल बंद हो गए लॉकडाउन के दौरान, तो उम्बारे आंगनवाड़ी करके एक योजना जो थी ये शुरू की ताकि जो बच्चे मिड डे मील खाया करते थे उनको खाना उनके घरों तक पहुंचाया जा सके। अगर हम बात करें रिन्यूएबल कैपेसिटी की तो सोलर रूफटॉप के मामले में ओवरऑल सोलर सोलर रूफटॉप यानी कि घरों पर, घरों के ऊपर जो सोलर पैनल लगवाए जाते हैं उस मामले में कर्नाटक पहले नंबर पर है, लेकिन डोमेस्टिक सोलर रूफटॉप के मामले में आपका गुजरात पहले नंबर पर है। यानी कि घरों के ऊपर जो लगवाया है सोलर रूफटॉप वो गुजरात में सबसे ज्यादा लोगों ने लगवाया है, लेकिन अगर सरकार की ओर से बात की जाए तो कर्नाटका इसमें टॉप पर है। कैपिटल गांधीनगर है, सीएम विजय रूपानी है, बीजेपी से बिलोंग करते हैं, राजकोट से सांसद हैं और पहले सीएम थे डॉक्टर जीव राज नारायण मेहता। गवर्नर आचार्य देवव्रत हैं, पहले गवर्नर थे मेहंदी नवाज जंग। फ्लावर यानी कि स्टेट फ्लावर आपका मैरीगोल्ड है। स्टेट फ्रूट यानी कि राजकीय फल जो है मैंगो को माना जाता है और गिर के शेर मशहूर हैं तो यानी स्टेट एनिमल तो गिर के शेर ही होने वाला है। ग्रेटर फ्लेमिंगो जो बर्ड है वो यहाँ का राजकीय पक्षी है और स्टेट ट्री यानी कि राजकीय वृक्ष बनियान यानी बरगद के पेड़ को माना जाता है। लोकसभा में आपको 26 सीटें देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में आपको 11 सीटें देखने को मिलेंगी। अगर आपको ये स्लाइड पसंद आता है कि ये नहीं ये बढ़िया है सर, तो मैं इसे बने रहने देता हूं, बिकॉज मुझे ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ा सा ज्यादा टाइम ले लेता है। अगर आप इस, इस स्लाइड को लेकर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में प्लीज जरूर लिखिए। नेशनल पार्क की बात की जाए तो गुजरात में चार नेशनल पार्क फेमस है। एक है Gir forest national park, black buck national park, marine national park gulf of Kutch में, और वंसदा नेशनल पार्क। ये गुजरात के चार नेशनल पार्क फेमस, जिसमें से गिर राष्ट्रीय उद्यान विश्व का या भारत का सबसे बढ़िया राष्ट्रीय उद्यान है शेरों के मामले में, एशियाटिक लायन के मामले में।
जो स्लाइड अभी हमने अंग्रेजी में डिस्कस की वो हिंदी में है। अगली जानकारी की तरफ चलते हैं। एक मृत्यु समाचार है, वेट्टीकरण डायरेक्टर बाबू सिवान जी का भी हाल ही में निधन हो गया। तमिल निर्देशक थे ये बाबू सिवान, इनका भी हाल ही में निधन हो गया। उन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत धारणा, एक प्रसिद्ध निर्देशक हैं तमिल के, धारणा के साथ की थी और जिन्होंने उस विजय के साथ गिली और कुर्वी जैसी फिल्मों में काम भी किया। बाद में 2009 में वेट्टाईकरण के साथ उन्होंने अपना निर्देशन शुरू किया था और ये उस साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली तमिल फिल्मों में शुमार थी। हाल फिलहाल इनका भी हाल ही में निधन हो गया था। बाबू सिवान जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, वो किससे संबंधित है? वो एक तमिल डायरेक्टर थे, फिल्म डायरेक्टर, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है। कुछ लोग कहते हैं सर जल्दी जल्दी पढ़ा दिया करो, या जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी करता हूँ। आपको मैंने अभी कुछ दिन पहले बताया था कि प्याज पे निर्यात पे रोक लगा दी गई है, क्योंकि प्याज की कीमतें हैं जो वो घरेलू मार्केट में काफी तेजी से बढ़ रही हैं। लेकिन एक देश के लिए भारत को दया आ गई, चलो यार इनको प्याज दे देते हैं। तो भारत सरकार ने बांग्लादेश को पच्चीस हजार टन प्याज के निर्यात की विशेष अनुमति प्रदान की है। मतलब आप किसी और को निर्यात नहीं कर सकते, बांग्लादेश को कर लो, और वो भी केवल कितना, पच्चीस हजार टन। देखो यार, देश के लिए पच्चीस हजार टन बहुत कम है। तो ऐसा भारत ने अपने सबसे करीबी मित्र बांग्लादेश को सहयोग प्रदान करने के लिए किया है। भारत ने हाल ही में बहुत सारी फसल जो थी खराब हो गई थी, तो 14 सितंबर को भारत द्वारा प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। इस प्रतिबंध लगाने की वजह से बांग्लादेश में प्याज की कीमतें 40 टका प्रति किलो से 300 टका प्रति किलो तक बढ़ गई, जिसे देखते हुए मंगलवार को बांग्लादेश में भारतीय उच्चायोग को एक पत्र लिखा, भैया प्याज दे दो, तो उनको प्याज दे दिया गया है। और हाल फिलहाल अब जब उनके पास प्याज पहुंच गया तो जरूर वहां पे कीमतों में कमी आ जाएगी। बांग्लादेश की बात कर लेते हैं। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। इंडिपेंडेंस डे ये हर साल 26 मार्च को मनाते हैं। 1971 को आजादी मिली थी इन्हें, पूर्वी पाकिस्तान से बांग्लादेश बने थे। नेशनल एनिमल है रॉयल बंगाल टाइगर। अभी हाल ही में इन्होंने एक नया नारा लिया है, joy joy Bangla. National bird oriental magpie robin, ये कौवे की तरीके होता है। और जैक नेशनल फूड यानी राष्ट्रीय फल जैकफ्रूट कटहल जो है इनको काफी पसंद है। आम का पेड़ जो है उसको इन्होंने नेशनल ट्री बना रखा है और फ्रूट बना रखा है जैकफ्रूट को। देखिए ये छोटा सा मजाक है बट इससे आपको याद हो जाएगा। फेमस फेस्टिवल है ईद उल फितर, ईद उल अजहा, मुहर्रम, क्योंकि इस्लामिक कंट्री है। प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना, अब्दुल हमीद वर्तमान समय में प्रेसिडेंट है। और नेम ऑफ पार्लियामेंट यानी यहां पर जो संसद है उसको जातीय संसद बोला जाता है बंगाली में, हाउस ऑफ नेशन अंग्रेजी में। नंबर ऑफ पार्लियामेंट 350, तो कुछ लोग कह रहे हैं sir parliament, number of parliament कौन पढ़ाता है? बेटा पढ़ लो, SSC पूछ लेता है। SSC ने जो पूछा था ना current affairs पिछली बार, उससे तो मतलब बड़े बड़े के दिमाग खराब हो गए थे, तो मैं तो क्या हूँ, तो मैं भैया सब पढ़ा रहा हूँ, तुमको पढ़ना पढ़ो, नहीं पढ़ना है तो भाई इसको स्किप कर देना, कोई ज्यादा देर नहीं लगेगी, है ना। याद करने में टाइम लगता है, स्किप करने में कितनी देर, यूं हो जाएगा। नेशनल लैंग्वेज बंगाली है। नंबर ऑफ प्रोविंस यानी कि 8 राज्य आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। करेंसी बांग्लादेशी टका है। हाईएस्ट पीक है केकराडोंग और लॉन्गेस्ट रिवर जो है वो सूरमा आपको देखने को मिलेगी। ये जितने पॉइंट मैंने लिखे हुए ना, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है फॉर SSC एग्जाम। बाकी किसी एग्जाम के लिए आप इसको स्किप कर सकते हो। अगली जानकारी पर चलते हैं और ये एक बढ़िया अधिनियम आया है।
अधिनियम कुछ इस तरीके का है कि आत्मनिर्भरता जो है वो भारत की बढ़ानी है, यानी कि जो भारत के सूक्ष्म लघु उद्योग है उनसे थोड़ा ज्यादा माल खरीदे लोग, तो और चाइना पर थोड़ा सा लगाम कसने वाला ये विधेयक है। और इसका नाम रखा गया है पब्लिक परचेज ऑर्डर 2017। इसको अब अधिनियमित कर दिया जाएगा, इसको संशोधित कर दिया जाएगा तो 2020 का हो जाएगा। तो भारत सरकार ने सार्वजनिक खरीद को बढ़ाने के लिए एक परचेज ऑर्डर यानी कि परचेज ऑर्डर अमेंडमेंट लेके आए हैं, तो इसमें चीनी निवेश पर अंकुश लगाया जाएगा। इस संशोधन में इन्होंने एक पॉइंट कहा है कि अन्य देशों के निकाय जो भारतीय कंपनियों को अपनी सरकारी खरीद प्रक्रियाओं में नहीं जाते, या बिल्कुल बहुत सारी ऐसी भारतीय कंपनियां हैं जो चाइना में काम कर रही हैं, बट उन्हें डायरेक्ट ऑर्डर नहीं मिल सकते। डायरेक्ट ऑर्डर नहीं मिल सकते मतलब मान लीजिए किसी भारतीय कंपनी को अगर चाइना का कोई टेंडर चाहिए तो उसे किसी न किसी पब्लिक सेक्टर, वो चाइना की जो कंपनी होगी उसके साथ मर्जिंग करनी होगी, फिर वो जो मर्जिंग के बाद जो एक नई कंपनी बनेगी वो परचेजिंग ऑर्डर वहां पे ले सकता है। यार वो ऐसा कर सकते तो हम ऐसा नहीं कर सकते। तो इस विधेयक में एक पॉइंट ये है। दूसरा पॉइंट ये है कि मेक इन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए और पड़ोसी देशों से विशेष रूप से चीन के निवेश रोकने के लिए इसको लाया गया। कैसे रोका जाएगा? इसमें क्या किया जाएगा कि वर्ग एक यानी कि क्लास वन और क्लास टू के स्थानीय आपूर्तिकर्ताओं के लिए स्थानीय सामग्री को हिस्सा बढ़ाने में सक्षम होगा, जो कि जून जून 2020 के आंकड़ों के अनुसार क्लास वन और क्लास टू के स्थानीय आपूर्तिकर्ताओं का हिस्सा 50% और 20% तय किया गया है। कहने का मतलब क्या है? मतलब अगर मान लीजिए कोई भी कंपनी भारत के अंदर निवेश करना चाहती है, भारत के अंदर कोई प्रोजेक्ट लगाना चाहती है, तो उसे सबसे पहले तो हमारे किसी पब्लिक सेक्टर के साथ मर्ज होना होगा। एक बार वो पब्लिक सेक्टर के साथ मर्ज हो गया तो जो खरीदारी वो करेंगे वो क्लास वन और क्लास टू के अंतर्गत ही करेंगे। क्लास वन प्रोजेक्ट का मतलब यह होता है जिसमें 50% से कम नहीं, 50% से अधिक की जो खरीदारी की जाए वो लोकल लेवल पे की जाए, यानी कि जो लोकल वेंडर है उनसे लिया जाए। और क्लास टू में 20% से कम नहीं, लेकिन 20% से लेके 50% तक जो खरीदारी की जाए वो लोकल लेवल पे की जाए। और क्लास थ्री में वो आते हैं जो बिल्कुल भी मतलब लोकल लेवल से खरीद नहीं करते, वो अलग चले जाते हैं। तो फिर आप क्लास वन एंड क्लास टू को जरूरी सहूलियतें प्रदान की जाएंगी। और इस संशोधन के बाद भारत सरकार खरीद के लिए एक ऊपरी सीमा मूल्य निर्धारित करेगा कि भाई इससे ज्यादा आप बाहर से नहीं खरीद पाओगे, यहीं से खरीदना पड़ेगा आपको। तो कहीं ना कहीं ये विधेयक सही भी है और कहीं ना कहीं देखिए हर चीज की अपनी एक गलती होती है, एक मतलब फायदे होते हैं, नुकसान होते हैं। तो मुझे लग रहा है कि ये विधेयक हाल फिलहाल ठीक है, कम से कम ये जो अभी कृषक वाले विधेयक हैं उनसे तो मुझे ये ठीक ही लग रहा है। मतलब मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी मैं किसी पार्टी का होकर सोचता नहीं हूँ। अच्छा होता है तो चाहे कोई भी पार्टी हो मैं अच्छा बोलता हूँ, बुरा होता है तो कोई भी पार्टी हो मैं बुरा बोलता हूँ। हाल ही में अंतरराष्ट्रीय दिवस, हाल ही में क्या 21 सितंबर को मनाया गया है, अंतरराष्ट्रीय शांति दिवस मनाया गया। इस दिवस को सभी देशों और लोगों के बीच में स्वतंत्रता, शांति और खुशी का एक आदर्श माना जाता है। और विश्व शांति दिवस मुख्य रूप से पूरी पृथ्वी पर शांति और अहिंसा स्थापित करने के लिए मनाया जाता है। इसे पहली बार 1981 में मनाया गया था। शेपिंग पीस टुगेदर 2020 की थीम है। क्या है? शेपिंग पीस टुगेदर, ये 2020 की इंटरनेशनल डे ऑफ पीस 21 सितंबर को मनाया जाता है, उसकी थीम है। याद रहेगा आपको, नहीं याद हो तो कॉपी पर नोट कर लीजिए।
अगली जानकारी है, प्रधानमंत्री जी ने बिहार में 9 हाईवे प्रोजेक्ट्स के फाउंडेशन यानी कि नींव डालने का बोला है। 21 सितंबर को उन्होंने यहां पर नई परियोजनाओं की आधारशिला और शिलान्यास किया। इसमें आपका वो कोसी पुल भी है, कोसी महासेतु जिसके बारे में बात हो रही थी, उसके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। तो हाल फिलहाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 21 सितंबर को पटना में महात्मा गांधी सेतु के समानांतर 4 लेन पुल, विक्रमशिला पुल के समानांतर पुल, फुलौत पुल, पटना रिंग रोड, रजौली से बख्तियारपुर, नरेनपुर से पूर्णिमा और आर्या आरा मोहनिया सड़क के निर्माण की शुरुआत की है। तो 9 प्रोजेक्ट जो हैं वो बिहार में दिए गए हैं। अभी आपको याद होगा कि 2 बॉटलिंग प्लांट भी लगाए थे, एक उन्होंने पाइपलाइन खंड का भी उद्घाटन वहां पे किया है। तो कुल मिला के 15,736 करोड़ की इन योजनाओं के लिए जमीन अधिग्रहण का काम पूरा कर लिया गया है, लेकिन इसके लिए जो राशि लगी है 3100 करोड़ वो राज्य सरकार देनी देनी पड़ेगी और 12,000 करोड़ जो रुपए लगेगा उसका जो खर्च करेगी वो केंद्र सरकार खर्च करेगी। तो अभी हाल ही में 9 प्रोजेक्ट बनाए गए हैं, रोड से भी जुड़े हुए, कहां पर बनाए गए। अगला एक बढ़िया काम और हुआ है, अभी हाल ही में एफसीआरए आया। एफसीआरए का मतलब है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट। इसका मतलब यह है कि अगर आप बाहर से कोई पैसा लेते हो, विदेश से कोई अनुदान लेते हो या दान लेते हो, तो उसकी जानकारी आपको सरकार को देनी पड़ेगी। इसके विधेयक में ऐसा कुछ नहीं किया गया कि आप अनुदान नहीं ले सकते या इतना ही ले सकते हो, ऐसा कुछ नहीं किया गया। इसमें बस एक चीज बनाई गई है, अगर आप पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉय हैं, यानी कि अगर आप लोक सेवक हैं, अगर आप कहीं के डीएम हैं या कहीं के आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, तो आप एनजीओ खोल के किसी विदेशी अपने अकाउंट में किसी विदेश से धन नहीं ले सकते। तो ये मुझे सही लग रहा है कि इसमें मतलब भ्रष्टाचार हो जाता है, लोग अपने अकाउंट में पैसा डलवाते हैं, काला धन सफेद हो जाता है। कई सारे एनजीओ जो पैसा लेते हैं वो कहां से लेते हैं, कहां खर्चा करते हैं, इसके बारे में पता नहीं चल पाता। तो पारदर्शिता लाने के लिए एफसीआरए लाया गया। इसमें संशोधन क्या किए गए? इसमें संशोधन ये किया गया सबसे पहला तो कि लो, कोई लोक सेवक पैसा नहीं ले पाएगा। दूसरा, एनजीओ के लिए संशोधन ये किया गया है कि अब वो जो रकम लेंगे केवल उसका 20% ही अपने ऑफिस वगैरह पे खर्च कर पाएंगे। अभी तक क्या होता था, एनजीओ रेनोवेशन के मामले में बहुत ज्यादा पैसा दिखाते थे कि हमने वहां रेनोवेट करा लिया, हमने ये ऑफिस बना लिया, या हम सैलरी दे रहे हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें। अब वो केवल 20% ही ले पाएंगे, बाकी 80% उन्हें उसी कार्य पे खर्च करना होगा जिसके लिए वो लेंगे। और इसके लिए उन्होंने आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सारे के सारे जो भी एनजीओ के पदाधिकारी होंगे उनको आधार कार्ड ये सब लगाना होगा। अगर मान लो वो भारत के रहने वाले नहीं है तो उन्हें पासपोर्ट वगैरह लगाना होगा। तो इस तरीके से उनके खातों की जांच जो है उस पर नजर पूरी रखी जाएगी। तो मुझे ये लग रहा है कि ये सही है। और अगर ऐसा कोई नहीं करता है तो 3 साल तक के लिए आपके एनजीओ का लाइसेंस भी निरस्त किया जा सकता है। तो कौन सा बिल आया? एफसीआरए, यानी कि फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट। इसे हिंदी में बोला जाएगा विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम। 2020 में परिवर्तन किया जाए। तो ये दो बिल मुझे सही लग रहे हैं, मतलब ठीक ठाक लग रहे हैं, इसमें थोड़ा सा ये आने चाहिए। अगली जानकारी है, वर्ल्ड अल्जाइमर डे भी आपका 21 सितंबर को मनाया जाता है। अल्जाइमर एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें मनुष्य की याद रखने की क्षमता कमजोर हो जाती है, वो ढंग से याद नहीं रख पाता कि क्या चीजें हैं, कहाँ थी, कैसी थी। इसे डिमेंशिया भी कहा जाता है और ये एक दिमागी संबंधित बीमारी है, यानी कि न्यूरो से संबंधित बीमारी है। तो विश्व अल्जाइमर दिवस ये हर साल 21 सितंबर को मनाया जाता है। विश्व अल्जाइमर दिवस के लिए जो थीम इस बार रही वो डिमेंशिया के बारे में बात करते हैं। Let's talk about dementia.
अल्जाइमर एक न्यूरो डिजेनरेटिव बीमारी है जो मनोभ्रंश यानी कि हम भ्रम की स्थिति में आ जाता है, उस पर ले जाता है। डिमेंशिया शब्द का उपयोग मस्तिष्क के विभिन्न विकारों के लिए किया जाता है जो स्मृति, सोच, व्यवहार और भावनाओं को प्रभावित करते हैं। दुनिया भर में 46 मिलियन से अधिक लोग मनोभ्रंश के साथ रह रहे हैं और ये सबसे बड़ी दिक्कत है उनको खुद पता नहीं होता कि वो इस तरह की मानसिक बीमारी से ग्रस्त हो गए, और ये अक्सर बुजुर्गों में देखा जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो बुजुर्ग अकेले रहते हैं उनको इसको होने का खतरा ज्यादा रहता है। तो जर्मनी मनोचिकित्सक और रोग विज्ञानी अलोइस अल्जाइमर ने इसका 1906 में पहली बार वर्णन किया था, इसीलिए इसको वर्ल्ड अल्जाइमर डे भी कहा जाता है। अगली जानकारी है, महिलाएं अब हेलीकॉप्टर का पूरा, मतलब कि एक हेलीकॉप्टर फ्लीट होगी, उसको पूरा का पूरा जो जिम्मा होगा दो महिलाओं को दिया गया है। ये भारतीय नौसेना में पहली बार हो रहा है। तो भारतीय नौसेना ने विमानन के लिए एक ऐतिहासिक दिन मनाया, आज नहीं ये कल हो गया। अब इसकी वजह यह है कि इतिहास में पहली बार दो महिला अधिकारियों को हेलीकॉप्टर स्ट्रीम में ऑब्जर्वर के पद पर शामिल होने के लिए चुना गया। यह कदम लैंगिक समानता की ओर ले जाता है। बिल्कुल धीरे धीरे महिलाएं सभी क्षेत्रों में आगे आ रही हैं और आगे आना भी चाहिए, क्योंकि अगर महिलाएं सशक्त होंगी तो यकीन मानिए देश अपने आप सशक्त हो जाएगा। इससे पहले महिलाओं को प्रवेश तय विंग कमान तक ही सीमित रखा जाता था, उन्हें अभी नहीं दिया जाता। जैसे कि आपको पता होगा सुप्रीम कोर्ट ने अभी उन्हें स्थायी कमीशन देने की भी बात की है। तो फिलहाल ये दो जो महिलाएं अधिकारी, महिला अधिकारी हैं जिन्हें पहली बार हेलीकॉप्टर स्ट्रीम में शामिल किया गया है, वो है सब लेफ्टिनेंट कुमुदिनी त्यागी और एसएलटी यानी सब लेफ्टिनेंट रीति सिंह। भारतीय नौसेना के 17 अधिकारियों को एक समूह का हिस्सा है जिसे आईएनएस गरुड़ कोची में 21 सितंबर को आयोजित एक समारोह में ऑब्जर्वर के रूप में स्नातक होने पर विंग से सम्मानित किया गया है। यह एक ऐतिहासिक अवसर है जिसमें पहली बार महिलाओं को हेलीकॉप्टर संचालन का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। यह अधिकारी भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल के समुद्र टोही और पनडुब्बी रोधी विमानों की सेवा करेंगे। अब ऐसा नहीं कि पहली पायलट है, पहली पायलट 2016 में मिली थी flight lieutenant Bhavani Kand, flight lieutenant Avani Chaturvedi और फ्लाइट लेफ्टिनेंट मोहना सिंह भारत की पहली महिला फाइटर पायलट बनी थी। फिलहाल भारतीय वायुसेना में 10 फाइटर पायलट समेत 1875 महिलाएं जो है वो सेवा में हैं। अगली जानकारी चलते हैं न्यूज फटाफट की ओर। तो भारत ने मालदीव को एक और सहायता दी और इस सहायता के तौर पर 25 करोड़ डॉलर का वित्तीय सहायता दिया जा रहा है। आप सोच रहे होंगे ये भारत मालदीव में बार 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 इतना इंटरेस्ट क्यों दिखा रहा है। देखिए मालदीव जो है वो हिंद महासागर की जिस स्थिति पर निर्भर है उसे होमरुज जल डबरू मध्य तक पहुंचने का जो रास्ता है वो बहुत कम हो जाता है, यानी आप मिडिल ईस्ट तक बड़े आसानी से पहुंच सकते हो। दूसरा आपको ये पता है कि अगर अफ्रीका के साथ व्यापार करना है तो बीच में कहीं ना कहीं आपके पास एक जगह होनी चाहिए पोर्ट वोर्ट ठहराने के लिए, तो वो मालदीव एक एकदम सुटेबल जगह बनती। उधर दक्षिणी चीन सागर में चीन अपना दबदबा बना रहा है, तो हिंद महासागर में अपना दबदबा बनाए रखने के लिए, थोड़ा सा समुद्र में हमारी स्थिति मजबूत रखने के लिए मालदीव का सहारा बहुत आवश्यक है। तो ऐसे में मालदीव, अभी आपको याद होगा ऑपरेशन संजीवनी चलाया गया था, बहुत सारी दवाएं वगैरह उनको दी गई थी। तो मालदीव को अभी कोविड नाइनटीन के कारण जो आर्थिक नुकसान हुआ उस नुकसान की थोड़ी सी मलहम की तरह उनको देने के लिए 25 करोड़ डॉलर की वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई गई है, 250 मिलियन डॉलर। और मालदीव के राष्ट्रपति वर्तमान समय में इब्राहिम मोहम्मद सालेह हैं और मालदीव की जो राजधानी है वो है माले।
अगली जानकारी पर चलते हैं। नेपाल जो है सब कुछ उन्हें भारत से ही चाहिए, लेकिन गुण गाएंगे चाइना का। अभी भारत से उन्होंने रेल के दो सेट लिए और सात साल के निलंबन के बाद यात्री रेलवे सेवा को फिर से शुरू करने की योजना बना रहा है। आप कभी गए हैं नेपाल? मैं गया था एक बार बिहार वाले बॉर्डर से, क्या नाम था उसका, शायद जोगबनी बॉर्डर था, उधर से रेल नहीं मिल रहा था, मतलब पता नहीं कैसे गया था, भगवान भी मालिक है, ट्रक पे और वो टेम्पो वेम्पो जो होता है उस पर ले लेके, लिफ्ट ले लेके मैं वहां पे पहुंचा था। बहुत मतलब अब तक जितनी भी मैंने यात्राएं की उनमें से सबसे भयावह यात्रा थी वो। पता नहीं क्यों साधन नहीं है, ऐसा लग रहा था जैसे किसी और ही दुनिया में आ गए। माफी चाहूंगा, थोड़ा बहक गया, अब इधर आता हूं। जनकपुर शहर के कुर्था से भारत के सीमा से सटे जयनगर के लिए एक रेल सेवा शुरू की जाएगी। Diesel electric multiple unit rail set जो काठमांडू ने भारत से खरीदा था वो जनकपुर पहुंचा था और उसकी वजह से भारत से बाद अब जो नेपाल है वो सात साल बाद अपनी रेलवे सेवा को शुरू करने जा रहा है। अब बारी है आज के वन लाइनर की। बहत्तरवें prime time Emmy award show के दौरान कॉमेडी श्रेणी के सात प्रमुख पुरस्कार किस शो ने जीते हैं? तो वह है सिट्स क्रीक। मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना का शुभारंभ किस राज्य ने किया? तो वह है गुजरात। और हरसिमरत कौर बादल के इस्तीफे के बाद खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार नरेंद्र सिंह तोमर को सौंपा गया है, कृषि मंत्री हैं। डेटन साहित्यिक शांति पुरस्कार इस बार किसको दिया गया? मार्गरेट एटवुड को। और हाल ही में दिग्गज किस तमिल निर्देशक का निधन हो गया? वो बाबू शिवान। और हाल ही में भारत सरकार ने किस देश को प्याज निर्यात की एक विशेष अनुमति प्रदान कर दी है? तो वो बांग्लादेश को दे दी गई है। हाल ही में किस देश के निवेश पर अंकुश लगाने के लिए सार्वजनिक खरीद आदेश यानी कि परचेज ऑर्डर बिल आया है और 2017 में संशोधन किया गया है, तो वो चाइना है। 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया गया। 2020 की थीम क्या है? शेपिंग पीस टुगेदर। और पीएम मोदी द्वारा नौ राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना का आधारशिला कहां रखी गई है? वो बिहार में। विदेशी सहायता का दुरुपयोग रोकने के लिए सरकार ने किस विधेयक को लोकसभा में पेश किया है? तो विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम। 21 सितंबर को मनाया गया विश्व अल्जाइमर डे, इसकी थीम क्या है? आइए डिमेंशिया के बारे में बात करते हैं। Let's talk about dementia. और हाल ही में भारत के किस देश को 25 करोड़ डॉलर की वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई है? वो है मालदीव। और सात साल के निलंबन के बाद किस देश के भारत के साथ यात्री रेल सेवा फिर से शुरू होने वाली है? तो वो है नेपाल। पहली बार किन दो महिला अधिकारियों को हेलीकॉप्टर स्ट्रीम ऑब्जर्वर पद के लिए चुना गया है? तो वह सब लेफ्टिनेंट कुमुदिनी त्यागी और रीति सिंह। अब बारी है आज के क्विज की। बहत्तरवें prime time Emmy award show के दौरान कॉमेडी श्रेणी के साथ प्रमुख पुरस्कार किस टीवी शो ने जीते हैं? वो है सिट्स क्रीक। मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना किस राज्य ने शुरू की है? गुजरात। डेटन साहित्यिक शांति पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? मार्गरेट एटवुड। हाल ही में दिग्गज किस तमिल निर्देशक का निधन हो गया? उनका नाम है बाबू शिवान। और हाल ही में भारत सरकार ने किस देश को प्याज के निर्यात के लिए विशेष अनुमति प्रदान किया है? तो वह है बांग्लादेश। और हाल ही में किस देश के निवेश पर अंकुश लगाने के लिए सार्वजनिक खरीद आदेश 2017 पारित किया गया है? तो वो है बांग्ला नहीं चाइना, बांग्लादेश नहीं होगा, ये चाइना होगा।
21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया गया। 2020 की थीम क्या है? वो है shaping peace together. And PM Modi द्वारा किस राज्य में 9 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं की आधारशिला रखी गई? तो वो है बिहार। और विदेशी सहायता का दुरुपयोग रोकने के लिए सरकार ने किस विधेयक को लोकसभा में पेश किया है? फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, इसमें परिवर्तन किया जाएगा। 21 सितंबर को मनाया गया विश्व अल्जाइमर डे की थीम क्या है? Let's talk about dementia. और हाल ही में भारत ने किस देश को 25 करोड़ डॉलर की वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई है? तो वो है मालदीव। और 7 साल के निलंबन के बाद किस देश की भारत के साथ यात्री रेल सेवा फिर से शुरू होने वाली है? वो है नेपाल। पहली बार किन दो महिलाओं को, महिला अधिकारियों को हेलीकॉप्टर स्ट्रीम में ऑब्जर्वर के पद के रूप में शामिल होने के लिए चुना गया है? तो वो है कुमुदिनी त्यागी और रीति सिंह। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट current affairs और उम्मीद करता हूँ ये current affairs आपको पसंद आए होंगे। अभी के लिए इतना रखता हूँ, बाकी जाइएगा नहीं क्योंकि कल फिर current affairs आएंगे और रात के 9 बजे रीजनिंग की क्लास आती है। बाकी आप जो भी मुझसे कहना चाहते हैं वो कमेंट सेक्शन पे कहिए, मैं डेली आपकी कमेंट जरूर पढ़ता हूँ, अच्छे हों बुरे हों जो भी हैं आप मेरे अपने हैं, अपने तो अपने होते हैं ना। चलिए फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care.